मुझे लगता है कि आपकी understanding of characters, understanding of story telling can only be groomed if you are an avid reader, period. मैं सिर्फ इसमें बिलीव करता हूँ कि आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आप जितना पढ़ेंगे, जितना, क्योंकि जो कुछ आप बयान कर रहे हैं वो एक ज़ुबान का मोहताज है, राइट? वो उर्दू में, अंग्रेज़ी में, पंजाबी में, जिस ज़बान में भी है, तो एक ज़बान पे उबूर बहुत ज़रूरी है। ये डायरेक्टर्स अपने तौर पे इस चीज़ को जहन में पक्का कर लें कि एज ए डायरेक्टर आप जिस ज़बान में बना रहे हैं उस ज़बान पे आपका कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। As a matter of ego मैं तो समझता हूँ, मेरा एक्टर जब फंसता है किसी जुमले पे तो मुझे लगता है मुझे पाँच सेकंड में उस लफ्ज़ को बदलना है, मुझे उसकी जगह एक और लफ्ज़ उसको बताना है, वो अंग्रेज़ी का जुमला है या उर्दू का जुमला है, मुझे लफ्ज़ आना चाहिए। तो ज़बान आप कभी भी अपनी इम्प्रूव नहीं कर सकते जब तक आप रीड नहीं करेंगे। तो reading I think is very very important. और फिर आप स्टोरी टेलिंग के बिज़नेस में हैं, तो अगर आप एक स्टोरी टेलर अच्छा बनना चाहते हैं तो आपकी ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए, दूसरा आपकी रीडिंग बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। और अगर आपको रीडिंग से बिल्कुल भी कोई शग़फ़ नहीं है तो एक तो मेरा ख्याल है आप यकीनन वो शग़फ़ पैदा करने की कोशिश करें। दूसरा, अगर आप वो नहीं करना चाहते then you shall watch a lot of cinema, a lot of television, so that you understand के डिफरेंट अप्रोचेस क्या हैं। और एक जो चीज़ मैंने शुरू में कुछ अहमकाना हरकतें कर कर के भी सीखी, कभी भी टेक्निक और स्टाइल को किसी चीज़ में फंसाने की कोशिश ना करें। जो कहानी है वो अपना स्टाइल और अपना अंदाज़ आपको ख़ुद बताए। आप कोई फिल्म देख के उसमें से कोई शॉट देख के उसको किसी भी कहानी में मत फंसाएं। हाँ, अब आप जो कहानी बना रहे हैं या आप जो सीन कंसीव कर रहे हैं उसके लिए अगर आपने बहुत सारा कुछ पढ़ा हुआ है, बहुत सारी फिल्में देखी हुई हैं, तो ऑटोमेटिकली आपको कुछ आइडियाज़ आ जाएंगे। बट आमतौर पे मुझे लगता है कि हम लोग और ख़ासतौर पे नए बच्चे जो काम में आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा टेक्निक से इंस्पायर्ड हैं। उनका दिल चाहता है कैमरा कोई टेढ़ा हो जाए या कोई कैमरा कोई मेज़ के नीचे से शॉट बन जाए या कहीं से कुछ हम जंप कट में एडिटिंग कर दें या कुछ you know कुछ एक्सपेरिमेंट कर दें। वो ज़रूर करें आप, but unless that is required by the kind of story that you are telling, it will not look good at all. So be honest about what you are saying, what you are trying to tell, and have a big reserve of observation, of reading, of music, of films, because this is what you will be dealing with. So I think that's all that one needs to do, because ये वो काम है या ये वो दफ्तर है जो आप लॉक करके नहीं छोड़ सकते। आप घर भी आएंगे, आपके दिमाग में शॉट चल रहा होगा, आप सोएंगे भी तो आपको याद आ रहा होगा कि मैंने लाइटिंग कैसी करवाई थी, एक्टर को क्या बोल रहा था। So if you are in it, so trust me, you are in it for life and for 24 hours in a day. You have to live, sleep, eat, breathe films and drama and storytelling. That's how I think uh, it has been for me.